आदर्निय पद्मामाम, सुब्रमन्यम सर, आनीमाम, शिक्षगण और चात्रगणों को मेरा प्रणाम आज के दिन होकी के जादुगर मेजर ध्यान चन जी का जन्म दिवस है इस दिन को हमारी भारत सरकार ने राश्ट्रिय खेल दिवस भी गोशित किया था एक ऐसा देश जिसने सचिन टेंडूलकर, विराट कोली और बलबीर सीह सीनियर जैसे सूपरस्टार देके है इनके बावजूद होकी के करियर में मेजर ध्यान चन ने एक विशे स्थान प्राप्त किया है जब उनको भारतिय टीम में स्थान मिला था तब इतनी सुविधाएं नहीं थी उनके पास खेलने के लिए जूते भी नहीं थे उन्हें पैर पे कपड़ा लपेट कर भी खेला इसमें हमें ये खेल के प्रती उनकी शद्दा नजर आती है और ऐसे संगर्ष के दिनों को याद करके हमें उनसे प्रेरना लेनी चाहिए अब आईए मैं आपको उनकी प्रिष्ट भूमी के बारे में बताती हूँ 29 अगस्ट 1905 को उत्तर प्रदेश के इलहाबत जो अभी प्रयाग राज के नाम से जाना जाता है में जन में ध्यान चंद सीह ने अपनी स्वतंत्रता से पहले अच्छा फॉर्म दिखाया एक राजपूत परिवार से थे इनके बड़े भाई रूप सीह भी एक हौकी खिलाडी थे यह बच्छपन में खेल में कोई रुची नहीं रखते थे यह 16 वर्ष की आयू में सन 1922 दिली के प्रतम ब्राम्बन रेजिमेंट में सेना सिपाही के पद के तौर पर भरती हो गए थे द्वितिया विश्वयुद्ध से पहले के वर्षों में यह खेल में हावी हुए ग्रीश मकालीन ओलंपिक में भारत को ओलंपिक स्वर्ण पदक और अपनी पहली हाट्रिक पूरी करके मदद करने में बहत्वपून भूमिका निभाई ब्रिटिश भारतिय सेना के रेजिमेंटल टीम के साथ अपनी हौकी करियर की शुरुवात करते हुए एक युवा ध्यान सिह ने एक विशेश प्रतिभात है लेकिन जिस चीज ने उन्हें आगे पहुँचाया वह ता उनका हौकी के प्रति समर्पन रेजिमेंटल करतव व्यू में दिन बिताने के साथ ध्यान सिह चाननी रातों में हौकी का अभ्यास करते थे जिसके कारण उन्हें ध्यान चन नाम दिया गया वह आने वाले वर्षों में तेजी से आगे बड़े विभिन इंटर आर्मी मैचों के साथ अपने टीमों की मदद करने लगे और जल्द ही 1928 के उलम्पिक के लिए भारतिय हौकी टीम में शामिल हो गये उसके बाद उन्होंने पीछे मुड़ कर कभी नहीं देखा और होकी टीम के कमाल से दुनिया पर राज किया जिसने उन्हें होकी जादूगर और दम मेजिशियन बना दिया होकी के इस दिगज का करियर 1926 और 1948 तक चला और भारत के लिए 185 मैच का प्रदिन तित्व करने के बाद ऐसे महान होकी खिलाडियों में से एक बन कर उन्होंने अपने करियर को अंजाम दिया जब वे 1956 में भारती सीना की पंजाब रिजिनेंट में एक मेजर की पद से रिटायर हुए तो उन्हें भारत सरकार ने उसी वर्ष पद्मभूशन से सम्मानित किया जो की तीसरा सर्वुच्च नागरिक पुरसकार भी है उनके जीवन से हमें यह प्रेरना मिलती है कि लक्ष्य की प्राप्ती संघर्ष से ही होती है फिर से सुनिए लक्ष्य की प्राप्ती संघर्ष से ही होती है उनके प्रेरना से भी हमारे दिल में ध्यानचन भनने की चाहत होनी चाहिए देश की प्रती सम्मान और खेल के प्रत सम्मान की शिक्षा हमें उनके जीवन से मिलती है धन्यवाद